Hello friends, seven to ten month baby के लिए डाइट प्लान में oats recipe लेकर आई हूँ आपके लिए। दो रेसिपीज है फ्रेंड्स, नमकीन और मीठी। तो राधे कृष्णा फ्रेंड्स, kirti Goel rasoi में आप सभी का बहुत बहुत swagat है। सबसे पहले हमने बनाना है मीठा ओट्स। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक coffee mug, उसमें हाफ मग मैंने दूध लिया है और ये आटा है ओट्स का, इसको मैंने रोस्ट करके पीसा है। यहाँ पर है khajur, तो आप देख सकते हैं khajur का हमने क्या करना है, सबसे पहले बीज निकाल देना है। इस तरीके से मैंने बीज निकाल दिया है। इसी तरीके से हम दूसरे khajur का भी निकाल देंगे। अभी यहाँ पे टू khajur रखे हुए हैं, वैसे मैंने यहाँ पे चार khajur का इस्तेमाल किया है फ्रेंड्स, क्योंकि ये ज़्यादा अच्छे से पिस नहीं पाता है दूध में। तो यहाँ पे हमने क्या करना है, गैस ऑन करके एक पैन रखना है इस तरीके का, उसमें दूध लेना है। दूध जब तक उबाल नहीं लेता है तब तक हम इसमें कुछ ऐड नहीं करेंगे। जब तक हम क्या करते हैं, वो जो हमने khajur लिया है फ्रेंड्स, हम उसमें थोड़ा सा दूध मिक्स करके उसको मिक्सी जार में पीस लेंगे और उसके बाद हम उसको ऐड करेंगे। तो आप देख सकते हैं दूध गर्म हो रहा है अभी। तो आप देख सकते हैं इस बाउल में मैंने मिक्स किया हुआ है दूध और khajur, उसको पीस लिया था। इसी में मैं पाउडर भी मिक्स कर लूँगी ओट्स के आटे का, क्योंकि अगर हम डायरेक्ट उसको दूध में मिक्स करते हैं तो गुठलियाँ बन जाती हैं, वो अच्छे से नहीं बनता है। दूध उबाल मार चुका है, तो इसको हम इस तरीके से मिक्स करेंगे। टू spoon हमने आटा लेना है, तो ये आप देख सकते हैं एक बड़ा spoon है, इसमें टू spoon है। आप इस तरीके से मिक्स करिए इसको, उसके बाद दूध में ऐड करिए और बराबर चलाते रहना है। आप देख सकते हैं अब मैं इसको दूध में ऐड करूँगी और बराबर इसको बाद में चलाती रहूँगी मैं, जैसे कि बिल्कुल भी गुठलियाँ ना पड़े, बढ़िया सा रेडी हो जाए, बच्चे आराम से खा लें इसको। तो इस तरीके से हमने चलाते रहना है इसको। गैस की फ्लेम को हल्का कर देना है। और आप नोट कर सकते हैं फ्रेंड्स, डायरेक्ट ओट बनाते हैं तो आप उसको बहुत ज़्यादा टाइम लगता है बनाने में। आप इस तरीके से इसका पाउडर बनाकर रख सकते हैं, बट ओट्स को आप एक बार रोस्ट कर लीजिए, हल्का सा भून लीजिए कलर चेंज होने पर, उसके बाद इसको पीस कर स्टोर कीजिए। बहुत जल्दी बन के रेडी होगा और उसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा, बच्चा आराम से खा लेगा। नॉर्मली अगर आप बनाते हो तो बहुत टाइम लेता है बनने में। तो इस तरीके से हमें चलाते रहना है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया एकदम बनकर रेडी हो रहा है। बच्चों के लिए बहुत ही हेल्दी recipe है, क्योंकि हाई फाइबर होता है इसमें, बहुत अच्छा रहता है पेट के लिए बच्चों के, और बच्चों को भी पसंद आता है इस तरीके का। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया एकदम रेडी हुआ है ये। तो इस तरीके से गुठलियाँ बन जाती हैं फ्रेंड्स, आप बराबर चलाते रहें। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया रेडी हुआ है। जिस तरीके का हमको चाहिए बिल्कुल उसी तरीके से ये रेडी हो रहा है। गैस की फ्लेम हल्की है, तेज़ नहीं है अभी।
देखिए इस तरीके से कितना बढ़िया रेडी हुआ है ये। बहुत ज़्यादा मैंने नहीं लिया है क्योंकि हमने बच्चों के लिए बनाना है। बच्चों की भूख का आपको पता ही होता है, बहुत थोड़ा सा ही खाते हैं। ये बिल्कुल रेडी है, इसको एक बाउल में कर लेंगे हम। तो आप देख सकते हैं दूध में जो ओट्स हमने अच्छे से पकाए हैं, मिठास के लिए हमने इसमें खजूर डाला है। आप चाहें तो गुड़ भी ऐड कर सकते हैं और आप चाहें तो फ्रेंड्स किशमिश जो मैंने आपको बताई है, किशमिश भी ऐड कर सकते हैं। चार किशमिश रात को भिगो दीजिए, सुबह में उसको बारीक पीस लीजिए साथ में। तो इस तरीके का हमको चाहिए था, हमने इसको बना लिया है और बच्चों के लिए आप आराम से खिला सकते हैं। अब हम क्या करते हैं, एक दूसरी recipe बनाते हैं जो कि नमकीन है। तो हमने सबसे पहले एक पैन रख देना है, गैस ऑन कर कर उसमें देना है एक चौथाई चम्मच देसी घी। ये गर्म हो जाएगा, उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हाफ इंच बहुत थोड़ा सा हींग, और वो भी बहुत बारीक कर लेना है उसके बाद, क्योंकि बहुत कम क्वांटिटी में बच्चों के लिए बनता है, इस वजह से स्मेल ज़्यादा ना आए। बच्चा ऐसा होता है खा नहीं पाता है, स्मेल आती है, तो इस वजह से स्मेल ना आए, थोड़ा सा ही ऐड करना है। आप देख सकते हैं बहुत थोड़ा सा टू spoon यहाँ पर हमने लेना है ओट्स का आटा। अब पानी ऐड कर देना है हमें, लगभग एक गिलास पानी ऐड होगा इसमें। धीरे धीरे हाथ से चलाते रहिए बराबर, क्योंकि गुठलियाँ बनने लगती हैं। बराबर चलाते रहना है फ्रेंड्स, थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करना है। एक गिलास पानी लगभग इसमें ऐड हो जाएगा। गैस की फ्लेम अभी हमें तेज़ रखनी है, हल्की नहीं करनी है। नमक swad anusar, बच्चे के हिसाब से ज़रा सा। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा टमाटो केचप का टेस्ट ले रही हूँ, क्योंकि आजकल के बच्चों को ना थोड़ा सा टेस्ट आता है तभी चीज़ें खाते हैं। तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पे लिया है, हाफ spoon है ये टमाटो केचप, इसको मैंने मिक्स करा है क्योंकि इसमें चिल्ली वगैरह नहीं होती, एक टेस्ट होता है टमाटो का। आप चाहे तो घर पे भी टमाटो केचप बना सकते हैं, और मैंने यहाँ पे फ़िलहाल तो रेडीमेड लिया है। आप इसको अच्छे से मिक्स कर सकते हैं। गैस की फ्लेम को तेज़ रखना है अभी, क्योंकि दूध में तो मैंने आपको बताया था कि गैस की फ्लेम कम रखनी है, क्योंकि दूध जलने लगता है जल्दी जल्दी, पानी इतनी जल्दी नहीं जलता है, तो गैस की फ्लेम हमने तेज़ रखनी है अभी। अब ये काफ़ी पतला है, इसको थोड़ा सा गाढ़ा होने तक हम इसको पकाएंगे और चलाते बराबर रहेंगे, क्योंकि अगर हम रोक देते हैं इनको, अपना चलाते नहीं है इसको, तो इसमें गुठलियाँ बनने लगती हैं। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया उबाल आ रहा है। बच्चों के लिए आपने देखा कि ओट्स से हम और भी रेसिपीज़ बना सकते हैं, बट मैंने आज आपके साथ दो recipe शेयर की हैं।
देखिए आप कितना बढ़िया पक रहा है ये। अभी थोड़ा पतला ही है, इसको थोड़ा सा गाढ़ा होने तक हमको पकाना है। इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। हल्का सा मैंने क्या करा है फ्रेंड्स, यहाँ पर हल्की सी चुटकी से हल्दी लगा दी है। इसका जो कलर आया ना, बच्चे दाल समझकर इसको खा लेते क्योंकि इसका ना कलर इतना सुंदर आता है। फिर मैंने हल्का सा इसमें मिक्स कर दिया है, इससे इसका कलर भी निखर कर आया है थोड़ा। तो ये रेडी है, इसको हम एक बाउल में कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ओट्स हमारे बिल्कुल रेडी हैं, namkeen oats. बिल्कुल बच्चे ऐसे समझ के खा लेते हैं जैसे कि वो दाल खा रहे हैं। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, कलर भी बहुत सुंदर हो जाता है। देखिए आप कितना प्यारा लग रहा है, बच्चों को खिलाइए। और अगर आपको मेरी recipe पसंद आती है, शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। kirti Goel rasoi में आपका बहुत-बहुत swagat है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Radhe Krishna friends, thank you so much.